सो हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका रिवाइव Coding में। जैसा कि यार हमने पिछले वीडियो में अपना इंस्टॉलेशन कर लिया था और हमने कंफर्म किया था कि यार हमारा React Router DOM का पैकेज इंस्टॉल हो चुका है, राइट। अब हमें नेक्स्ट करना है कि यार हमें अपने एप्लीकेशन के अंदर React Router DOM को इस तरीके से कॉन्फ़िगरेशन करनी है, उसकी बेसिक कॉन्फ़िगरेशन, ताकि वहाँ हम राउटिंग परफॉर्म कर सकें, ठीक है। तो यार यहाँ हम सबसे पहले दो पेज बनाएंगे, पहला तो होगा हमारा होम पेज और दूसरा हमारा होगा अबाउट पेज। तो हम यार रूट पे हम हमने रूट पाथ पे मतलब लोकल होस्ट 3000 पर रेंडर करेंगे इस होम पेज को, और अगर मैं स्लैश अबाउट पेज डालूँ तो वहाँ मैं रेंडर करना चाहता हूँ इस अबाउट पेज को, ठीक है। बट उससे पहले हमें करना पड़ेगा एक बेसिक सा सेटअप, ठीक है। पर इसके लिए हम तीन Components का यूज़ करेंगे जो हमें खुद प्रोवाइड करता है React Router DOM, ठीक है। तो चलो अपने बेसिक सेटअप करने के लिए मेरे को आना पड़ेगा अपने कोड पे, और यहाँ आने के बाद सोर्स के अंदर आने के बाद हम यहाँ app dot J S x के अंदर आएंगे, और यार यहाँ से हमें जो भी एक्स्ट्रा कोड हमारा पड़ा हुआ है सबसे पहले तो हम इस सबको हटा देंगे। हटाने के बाद अभी ब्लैंक हो चुका है, हमें इस लोगो की भी ज़रूरत नहीं है, इस वाइट के लोगो की भी ज़रूरत नहीं है और इस स्टेट की भी ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब फाइनली हम यहाँ से सबसे पहले इंपोर्ट करेंगे किसको, मैं लिखूंगा import everything, not everything, import something from React Router DOM. अब बात आती है ये समथिंग होगा क्या, ठीक है। तो हम सबसे पहले यहाँ से इंपोर्ट करेंगे BrowserRouter, राइट। दूसरा हम यहाँ से इंपोर्ट करेंगे राउटर्स, और तीसरा हम यहाँ से इंपोर्ट करेंगे राउट। अब यार जनरली जो आप एप्लीकेशन देखोगे बनी हुई, उसमें हम क्या करते हैं कि यार ये जो BrowserRouter है, ठीक है, या तो हम इसको यहाँ भी डिफाइन कर सकते हैं, मतलब ये हमारा रैपर हो गया, ठीक है, जिसके अंदर हमारे ये राउट्स और राउट डिफाइन होंगे, ठीक है। तो सबसे पहले अपने को क्या करना है, इसको उठा के यहाँ रख देना है और इसके अंदर मुझे रखना है राउट्स को, और राउट्स के अंदर हम राउट का यूज़ करके अपने राउट्स डिफाइन करते हैं। तो अगर आप स्ट्रक्चर देखो तो स्ट्रक्चर में बनाए कि भाई सबसे पहले BrowserRouter आएगा, देन उसके बाद हमारे राउट्स आएंगे और उसके बाद उसके अंदर हम यहाँ अपने राउट डिफाइन कर रहे होंगे, ठीक है। अब जैसा कि मैंने बोला कि यार मेरे को अपने दो पेजेस बनाने हैं, ठीक है, पहला होम पेज और दूसरा अबाउट पेज, ठीक है। तो हमें अपने दो कंपोनेंट सबसे पहले बनाने पड़ेंगे। तो लेट्स हम यहाँ एक क्रिएट करते हैं कंपोनेंट नाम का फोल्डर और इसके अंदर हम दो पेजेस क्रिएट करेंगे। एक करेंगे होम पेज के नाम से home dot J S x और दूसरा हम क्रिएट करेंगे about page, that is about dot J S x. दोनों में हम बॉयलर प्लेट का यूज़ करेंगे तो हम लिखेंगे आर एफ सी ई और ये मेरा होम पेज का कंटेंट जनरेट हो गया। यहाँ मैं लिखता था होम पेज और सेम मैं करूँगा अबाउट पेज के लिए मैं लिखूँगा आर एफ सी ई और इसके बाद मैं यहाँ लिख दूंगा अबाउट पेज। तो अब यार हम बेसिकली क्या करेंगे कि सबसे पहले तो ऊपर से जो अननेसेसरी कोड है उसको हम हटा देते हैं, यहाँ से भी हटा देते हैं और यहाँ से भी हटा देते हैं। और फिर फाइनली ये जो हमने होम और अबाउट पेज बनाया है इसको हम अपने app dot J S x के अंदर इंपोर्ट कर लेंगे। इंपोर्ट करने के बाद बात आती है राउट्स हम कैसे डिफाइन करें, ठीक है। तो इसके लिए जो मैंने सबसे पहला वाला राउट लिया, हमें यहाँ दो राउट्स बनाने हैं, राइट। तो मैंने एक राउट लिया और फिर मैंने दूसरे को भी कॉपी कर लिया। अब इसके बाद यार हमें यहाँ दो चीज़ें डिफाइन करनी होती है। पहला होता है पाथ। तो चलो दोनों के लिए सबसे पहले पाथ ले लेते हैं। एक के लिए मेरा पाथ होगा जो मेरा रूट है, ठीक है, और दूसरे के लिए जो मेरा पाथ होगा वो होगा मेरा अबाउट, राइट।
तो मतलब मेरा जो होम पेज है वो स्लैश मतलब लोकल होस्ट स्लैश पे रेंडर होना चाहिए, ठीक है। और जो मेरा अबाउट पेज है वो लोकल होस्ट स्लैश अबाउट पे रेंडर होना चाहिए, ठीक। अब इसके आगे ये बताने के लिए कि मेरे को कौन सा कंपोनेंट किस जगह पर रेंडर करना है, इसके लिए मैं लिखता हूँ एलिमेंट, राइट। और एलिमेंट के अंदर मैं सबसे पहले लिखूंगा करली ब्रेसेस, और यहाँ मैं जिस तरीके से अपने कंपोनेंट को यूज़ करता हूँ React में, ठीक है, उसी तरीके से उसी फॉर्मेट में मैं यहाँ रख दूंगा होम को, ठीक है। तो मैंने यहाँ रख दिया होम, और सेम चीज़ मैं यहाँ से कॉपी करूँगा क्योंकि यार मैं अब अबाउट वाले पेज पे तो होम को रेंडर नहीं करना चाहता, तो मैं यहाँ रेंडर करना चाहता हूँ इस अबाउट पेज को, ठीक है। तो मैंने यहाँ लिख दिया अबाउट, राइट। अब चेक करने के लिए यार मेरे को जाना पड़ेगा अपने यूआई के अंदर और चेक करना पड़ेगा कि यार ये चीज़ एज इट इज़ मेरा जो रूट पाथ है उस पर मेरा होम कंपोनेंट रेंडर हो रहा है कि नहीं, और मेरा अबाउट पे अबाउट पेज रेंडर हो रहा है कि नहीं। आते हैं, चलो हिट करते हैं। देखो यार मेरा रूट पे होम पेज रेंडर हो रहा है, ठीक है। और अगर मैं यहाँ स्लैश अबाउट कर दूँ तो अब मेरा ये अबाउट पेज रेंडर हो रहा है, ठीक है। अब यार कई जगह पे आप ऐसा भी देखोगे कि हम एलिमेंट को ना यूज़ करके कंपोनेंट को यूज़ कर रहे हैं, ठीक है। तो अगर आप ऐसे देखो तो कंपोनेंट लिखा हुआ है, यहाँ भी कंपोनेंट लिखा हुआ है, ठीक है। और अब मैं अगर अपनी यूआई पे जाऊँ और अब मैं अगर यहाँ से अपनी यूआई पे जाऊँ तो आपको दिखेगा कि यार यहाँ तो कुछ भी नहीं आया, ठीक है। अब ये क्यों नहीं आया, क्योंकि जब हम इस तरीके से कंपोनेंट के अंदर रेंडर कर रहे होते हैं तो हम ये सिंटैक्स यूज़ नहीं करते, ठीक है। तो हम सिंपल बस लिखते हैं होम पेज की जगह होम और अबाउट की जगह हम लिखेंगे अबाउट, ठीक है। तो यहाँ बेसिकली मैं अपने ये बता रहा हूँ अपने इस राउट को कि भाई इस जगह पर कौन सा कंपोनेंट रेंडर हो रहा है, ठीक है। तो मैं कोई एलिमेंट नहीं डिफाइन कर रहा यहाँ, मैं बेसिकली डायरेक्टली इसको कंपोनेंट दे रहा हूँ, राइट। तो इसलिए हम इसको डायरेक्टली इस तरीके से लिखते हैं। और अगर मैं अपनी यूआई पे जाके चेक करूँ तो मुझे होम पे मेरा होम पेज मिल रहा है, और यहाँ अगर मैं स्लैश करके अबाउट करूँ तो यार मेरे को यहाँ अबाउट पेज मिलेगा, ठीक है, राइट। तो इस तरीके से यार हम अपना बेसिक राउटिंग परफॉर्म करते हैं किसके अंदर, React Router डोम के अंदर, और ये हमारा बेसिक से सेटअप हो गया, ठीक है। तो हम यार अपने नेक्स्ट वीडियो में ये देखने वाले हैं कि हम किस तरीके से लिंक्स के थ्रू एक पेज से दूसरे पेज के बीच में नेविगेट कर सकते हैं, ठीक है। अभी के टाइम पे हम डायरेक्ट नेविगेट कर रहे हैं, मगर तब हमारे पास लिंक्स होंगे जैसे हमारे पास नैव बार में लिंक्स होते हैं, ठीक है। तो चलो यार इस वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a nice day and good bye.